NDA की सरकार है लेकिन उस लायक नहीं है वो, देश को चलाने के लायक नहीं है।
क्यों?
कहीं जाते हैं तो बोलता है जा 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 जा, हटो हटो हटो। क्यों? हमें इंसान नहीं हो क्या? थे इंदिरा गांधी थे, और भी लोग थे नेता मिनिस्टर लोग, तो कहाँ इस तरह से करते थे?
हम इंडिया के पक्ष में हैं और इंडिया को ही वोट देंगे। मोदी के कार्यकाल में कोई बेनिफिट नहीं है, बेरोजगारी और बढ़ गया है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं bihar tak और मैं हूं विपुल। 2024 लोकसभा चुनाव का बयार बहने लगा है और हम आज पहुंचे हैं कटिहार के एक मुस्लिम बाहुल मोहल्ले में, लड़कनिया टोला, और यहां पे हमारे बीच मुस्लिम समुदाय के कुछ लोग हैं। आइए जानते हैं कि 2024 के चुनाव में उनका बयार किस तरफ जाता है। जी, आपका क्या नाम है?
मेरा नाम मोहम्मद मोइनुद्दीन हुआ।
जी, एक चीज़ बताएं कि NDA और इंडिया दोनों गठबंधन में आप किस तरफ, किस किनके पक्ष में वोट में हैं?
इंडिया।
क्यों?
इंडिया अच्छी पार्टी है।
NDA की सरकार है अभी।
NDA की सरकार है लेकिन उस लायक नहीं है वो, देश को चलाने के लायक नहीं है।
क्यों? क्यों सर?
आपको समझ में आना चाहिए कि देश की इकोनॉमी कहाँ से कहाँ गिर गई। इस पर कोई टीवी में कोई डिबेट नहीं होता है। जो भी होता है इधर उधर की बातें होती है। जो मुद्दा का बात है, मुद्दा का बात होता ही नहीं है टीवी चैनल पे। ये चार को मुल्ला को बैठा लिया, चार को पंडित को बैठा लिया, वह डिबेट कर रहे हैं। जो मुद्दा का बात है उसको आप उठाइए ना भाई, जनता का बात को आप उठाइएगा कि नहीं? क्या आप इधर उधर की बात को उठा के आप मतलब लोगों को बरगला रहे हैं?
क्या बरगला क्या रहे हैं वो?
बरगला रहे हैं। बरगलाने का मतलब आपको नहीं आया समझ में? बरगलाने जो मुद्दा मतलब अन्ना चाह रहा है जनता, जनता जिस मुद्दा को उठाता है उस मुद्दा को टीवी चैनल दबा देती है।
जैसे
बहुत सा मुद्दा है।
एक भी बताइए ना।
हाँ, ऐसे आ गया आपका मणिपुर का मुद्दा देख लीजिए, उस पर प्रधानमंत्री कुछ नहीं बोल रहा है, चुप्पी है। गृह मंत्री कुछ नहीं बोल रहा है, चुप्पी साधे हुआ है। क्या आपका मणिपुर भारत से बाहर है या भारत के अंदर है वो?
तो आप इंडिया के पक्ष में हैं?
हम इंडिया के पक्ष में हैं और इंडिया को ही वोट देंगे।
Very good.
क्यों? ये एक चीज़ और आप बताइए कि आप मोदी के कार्यकाल में आपको क्या बेनिफिट मिली और क्या नहीं मिली?
मोदी के कार्यकाल में कोई बेनिफिट नहीं है, बेरोजगारी और बढ़ गया है, महंगाई और चरम सीमा पर है। और क्या बताए, बाकी तो आप लोग सब जान ही रहे हैं, आप लोग घूमते फिरते हैं।
अच्छा, इंडिया महागठबंधन जो है, इंडिया गठबंधन, उसमें आप किसको, प्रधानमंत्री का चेहरा किसको मानते हैं?
अभी तो राहुल गांधी है।
इसके बाद
उसके बाद देखा जाएगा फिर।
राहुल गांधी। जी, अभी आपने सुना कि ये बता रहे थे कि राहुल गांधी पीएम पद के चेहरे हैं और और भी लोग हैं हमारे साथ। जी बताएं, किनको मानते हैं आप प्रधानमंत्री का चेहरा?
अभी तो सर, अभी तो बीजेपी के पार्टी है, मोदी सरकार, प्रधानमंत्री। अभी तो लोग वही जान रहे हैं, वही देख रहे हैं, जो भी कर रहे हैं वही कर रहे हैं। आज तो मेरे समझ में नहीं आता है कुछ।
मोदी का काम कैसा लगता है?
अभी तो फिलहाल कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या करेगा नहीं करेगा वो।
नहीं, आपके लिए क्या किया है मोदी?
मगर सर, मगर सर मेरे कहना का मतलब है कि बहुत महंगाई हो रहा है सर, गरीब लोग बेमौत मर रहा है, काम कर्जा नहीं मिलता है, रोजगार नहीं मिलता है, मन ठीक नहीं रहता है, बीमारी ठीक नहीं होता है, इलाज नहीं होता है, नौकरी नहीं मिलता है। कहीं जाते हैं तो बोलता है जाओ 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 जाओ, हटो हटो हटो। क्यों, हमें इंसान नहीं हो क्या? इतने दिन से लोग, सारे लोग जो थे नेता थे, इंदिरा गांधी थे, और भी लोग थे नेता मिनिस्टर लोग, तो कहाँ इस तरह से करते थे? नहीं करते थे कुछ भी, अच्छा से बिहेव करते थे वो इंसान के, हैं, समाज के लोग। आज वो प्रधानमंत्री जो है मोदी सरकार है, गरीब लोग मर रहे हैं, मगर किसी का कोई देखरेख नहीं है, कोई सुनना नहीं है, कोई भला नहीं है। क्यों ऐसा क्यों होता है? महंगाई पे महंगाई चढ़ती जा रही है।
किसको वोट देंगे?
हम हम सोचेंगे अब इसके बारे में, हाँ, कि हम किसको वोट देंगे। हम देखें कि हाँ ये आदमी ठीक है या नहीं है। तो अगर वो आदमी ठीक नहीं है तो मैं उसके और नहीं जाऊंगी और ना जाऊंगा, ना किसी को जाने दूंगा। मैं चाहता हूँ इस देश के भविष्य को ठीक करे और महंगाई को तोड़े, लोगों को प्यार मोहब्बत दे।
क्या नाम है आपका?
हमारा नाम महमूद आलम है।
अभी इनके बात को आपने समझा कि ये किस तरह से NDA को बोल रहे हैं और ये अपनी बात को अभी गुप्त रखे हैं कि आने वाले समय में हम अपने समाज को भी प्रेरित करेंगे और ख़ुद भी हमको कि किस पक्ष में वोट डालनी है, सरकार किसकी बनानी है। हमारे साथ और भी लोग हैं। जी बताएं, क्या नाम है सर आपका?
मेरा नाम हुआ मोहम्मद असलम।
असलम सर, ये बताएं कि आज के डेट में 2024 में अब चुनाव होने वाला है और आज के समय में उसका बयार बह चुका है। हर कोई समाज के लोग ये बात समझ रहे हैं कि अब सरकार बदलनी है या उसी सरकार को रखनी है। क्या कहेंगे इस पर?
अभी तो मामला है NDA का भी मामला है और इंडिया का भी मामला है। इंडिया में जो भी नेता बढ़िया चुनाव का देश के प्रति प्राइम मिनिस्टर के लायक, जैसे राहुल गांधी, और भी अभी चार पाँच का चुनाव होने वाला है, वो लोग का मीटिंग होने वाला है। मीटिंग के बाद डिसाइड अगर हो जाता है तो हम लोग बेहतर से बेहतर सरकार, ये सरकार जो कर रहा है ऊपर में कर रहा है, नीचे का जो, जो नीचे का जो काम है ये नहीं हुआ है, इसको मानना होगा, नहीं हुआ।
ग्राउंड लेवल पे काम नहीं हुआ।
दूसरा बात कि जातिवाद से राजनीतिक हिंदुस्तान का नहीं होगा।
आपको मालूम है आपका पहला चुनाव, पहले वाले में पहला जो चुनाव मोदी जी का होता उसमें मोहम्मदन लोग वोट दिया था, आज उसके खिलाफ का है?
हाँ दिया था। हाँ
ये जो बगल में चिल्ला रहे ये भी वही थे, ये भी वही थे, क्यों का है?
हाँ जी हाँ हाँ।
तो आप वन साइडेड किसी को लेके जाके नहीं कर सकिएगा। और जितना भी छब्बीस गो दल है, एगो गौर कर करने का बात है, NDA के बाद जो है, है इंडिया के बाद जो छब्बीस गो अट्ठाईस गो जो दल है, वो दल सब हिंदुए ना है। किसके लिए लड़ेगा? वो हिंदू हिंदू से लड़ेगा। उसमें पंद्रह को मुसलमान होता तब होता ऊपर का नीचे लड़ाई, तब हिंदू का लड़ाई तो मोदी जी हिंदू हिंदू करते तो हिंदू सब अगेंस्ट में तो हिंदू है, उनके विरोध में एक ही को, एक ही को है।
Twenty five percent twenty five percent मुस्लिम कम दिया है वोट।
आ, नहीं नहीं भाई, आ, उस टाइम में दिया था। और अभी का आपका बोलने का बात नहीं ना भाई। अब रह गया बात कि जो मामला है सोचने का बात है, मेरी लड़ाई हम नहीं लड़ रहे हैं, मेरा लड़ाई हिंदू मियाँ वाला है, मगर आपको जो लड़ रहा है गलत हो, ये छब्बीस गो में पच्चीस गो हिंदू लड़ रहा है, और अब हिंदू का वोट लेना चाह रहे हैं, तू लोग हिंदू नहीं है जो चीफ मिनिस्टर बन गया है, ममता ऐसे बन गई है। यहाँ देखिए nitish kumar है, तेजस्वी है, हिंदू है ना है जी, हाँ उत्तर अखिलेश है, तो सब तो लड़ाई हिंदू है, हिंदू के लिए लड़ रहा है। तो बोला हिंदू वोट उसको नहीं मिलेगा तो मुख्यमंत्री बना हुआ है, कोई भी राज्य का है मुख्यमंत्री है, उसके बाद तो कुछ है
सर। सर नरेंद्र मोदी के कार्यकाल को आप कैसे देखते हैं?
नहीं। देखिए कार्यकाल जो उनका चल रहा है ऊपर नीचे ऊपर वाला काम चल रहा है। अभी जो आज का है वैसा नो बताया है, कितना मुसलमान के पास ज़मीन है, आज किसान वाला भी आपका दुश्मनी कर रहा है। आज अभी कश्मीर में कोई जगह में, यहाँ राजस्थान में चार लाख आदिवासी का मेला लगा हुआ है राहुल गांधी के लिए। क्यों? राहुल गांधी तो नहीं आदिवासी है, क्या कारण है? तो आप हिंदू हिंदू की लड़ाई लड़ रहे हैं, हैं तो लड़ाई कौन लड़ रहा है? जो लड़ाई लड़ रहा है उसी से लड़ रहे हैं, इसलिए मिला जुला के सबको चलिए है। और दूसरा बात है कि अभी ठीक है, आने वाला भविष्य में जैसा होगा लोग वैसा करेगा, ठीक है।
आ, आने वाले भविष्य में जैसा होगा लोग वैसा करेंगे, लेकिन खुल के किस ये मुस्लिम समुदाय के लोग बोलने के लिए तैयार नहीं है। हमारे साथ और भी लोग हैं। जी बताएं, क्या नाम है सर आपका?
मोहम्मद शाहिद इकबाल नाम हुआ।
शाहिद सर, ये बताइए कि इस बार 2024 में इंडिया वर्सेस NDA किसे वोट देना पसंद करेंगे?
NDA, आपसे पहले ये जानना चाहते हैं कि आप जो हमसे वोट देने की बात कर रहे हैं, आखिर किस मुद्दे पे? उसी मुद्दे पर अगर हम बात करें तो हम पाँच साल में जो ये विगत जो जा रहा है इनका कार्यकाल, इसमें सबसे बड़ा उपहार उन्होंने हिंदू लोगों को दिया, राम मंदिर, मुस्लिम लोगों को भी एक मस्जिद बना के दे भव्य, ये मुद्दे की बात है। अगर विकास की बात करते हैं तो फिर विकास पे आएंगे। मंदिर मस्जिद की बात करते हैं तो आप हिंदुओं के लिए अयोध्या में राम मंदिर बना रहे हैं तो मस्जिद मस्जिद मुसलमानों मुसलमानों को बना के दीजिए।
विकास,
क्योंकि सुनिए, क्योंकि गवर्नमेंट का काम मंदिर मस्जिद करना नहीं है। मैं मंदिर मस्जिद जान के यहाँ पे बोला, गवर्नमेंट का काम है ओनली डेवलपमेंट का बात होता है। वहाँ पे बेरोजगारी हुआ, चिकित्सा हुआ, स्वास्थ्य हुआ, सड़क हुआ, जल हुआ, बिजली हुआ, ये सारी मूलभूत सुविधाएं जो एक देश के हर एक व्यक्ति को, हर एक नीचे तबके के लोगों को इसकी आवश्यकता होती है।
ये सारी मूलभूत सम, ये सारी मूलभूत समस्याएं या विकास की बात ये आपके तक पहुंचा या नहीं पहुंचा?
मंदिर और मस्जिद ओनली बहुत सारी चीज़ हैं जो आज आप हमारी बात मत कीजिए, आप ग्राउंड लेवल पे हैं। मैं एक मध्यम परिवार से आता हूँ, मेरे भी नीचे एक तबका है, जो लो क्वालिटी के लोग हैं, लो क्लास फैमिली हैं, उनको आप देखिए। आप महंगाई की बात करते हैं या आप विकास की बात करते हैं, आप सिलेंडर देखिए। मैं आपसे पूछता हूँ, NDA कांग्रेस की जो सरकार थी उस समय आप सिलेंडर क्या रेट में लेते थे? प्रधानमंत्री ने बहुत बड़ा स्कीम लाया, उज्ज्वला योजना। हम इस बात की स्वागत करते हैं हम प्रधानमंत्री जी का कि घर घर गरीब के घर में सिलेंडर पहुंचा, लेकिन वो सिलेंडर क्या चार सौ रुपये में मिल रहा है? बारह सौ रुपया लोगों को देना पड़ रहा है। ये महंगाई कहाँ गया? तेल सौ रुपया लीटर था, सौ रुपया के अंदर था, तेल दो सौ रुपया लीटर है। ज़मीन ज़मीन लेवल पे जो गरीब गुरबा है उसका आप हालात को देखिए। अब आप जैसे आप हमसे पूछे कि आप किस आधार पर वोट देंगे, तो सबसे बड़ा मुद्दा तो देश में भी वही चल रहा है, मंदिर मस्जिद, जातिवाद, धर्म। धर्म का जब देखिए, धर्म एक अफीम का नशा है। अफीम लोग पीने के बाद ना नशा चढ़ता है लोगों को, और जो अफीम का आदी हो जाता है ना उसको जो है ना दूसरा की चीज़ भाने वाला नहीं है। तो धर्म उस तरह से जो है ना लोगों के दिमाग में अफीम की तरह बस चुका है। धर्म के आगे सारा विकास का मुद्दा ठप है। लेकिन मैं आपसे पूछना चाहता हूँ एक सवाल, आप एक न्यूज़ रिपोर्टर हैं, आपको महीना सैलरी या प्रत्येक दिन का प्रत्येक दिवस का भत्ता कितना मिलता है, मैं जानना चाहता हूँ। आप कैमरे के सामने आप मुझे जवाब दें इस बात का, मैं जानना चाहता हूँ। उस, उसके पीछे वजह है, उसका मैं जवाब दूंगा। आप पहले बताएं कैमरे के सामने, आपको प्रत्येक दिवस का कितना भत्ता मिलता है या मंथली कितना मिलता है, आप ये क्लियर करें मीडिया के सामने।
चलिए, इनका इनका कहने का मतलब ये है कि आज के समय में अगर NDA की सरकार है तो उसमें मीडिया से लेके ग्राउंड लेवल ग्राउंड लेवल के जितने भी लोग हैं सब कोई पीड़ित हैं और किन्हीं को समुचित व्यवस्था नहीं मिल रही है।
आप मेरे सवाल का जवाब दें सर आप।
और इनका एक साथ ये भी कहना है कि यहाँ पे राजनीति अगर हो रही है तो वो विकास की बात नहीं होके वो मंदिर मस्जिद के नाम पर बात हो रही है।